कैसे हैं आप सब? आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये हमारे पास कुछ प्लांट्स हैं। टोटल ये 11 प्लांट्स हैं। इन प्लांट्स की कैसे repotting करना है और repotting करते टाइम किन किन बातों का ध्यान रखना है जिससे कि आपका प्लांट हेल्दी बना रहे और आसानी से सूखे नहीं। इस वीडियो में हम प्लांट की रिपोर्टिंग्स और उसकी केयरिंग के बारे में बताने वाले हैं। ये है हमारे पास कुछ पॉट्स हैं जिनमें हमें प्लांट्स को लगाना है। सबसे पहले हमें इन पॉट्स में इस तरीके से होल्स बना लेने हैं। आपको भी इसी तरह से बनाने हैं। इस तरह हमारे पास 11 पॉट्स हैं तो हम इन 11 पॉट्स में एक एक करके होल्स बना लेंगे, क्योंकि इनमें होल्स बहुत ज़रूरी है। अगर आप होल्स नहीं बनाते हैं तो पॉट्स के नीचे साइड ये पानी रुकता जाता है और वहाँ की मिट्टी ब्लैक होकर आपकी रूट्स को सड़ाने लग जाती है, जिससे कि आपका प्लांट सूख जाता है। इसलिए आपको प्लांट्स की repotting करने के लिए होल्स पॉट्स में बना लें, उसके बाद ही repotting करें। फिर इसके बाद हमें वर्मी कंपोस्ट की ज़रूरत पड़ेगी। ये है हमारा वर्मी कंपोस्ट, आप देख पा रहे होंगे। इसको हमें अपनी मिट्टी में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। ये वर्मी कंपोस्ट आपकी मिट्टी में जितने अच्छे तरीके से मिक्स रहेगा उतना हेल्दी आपका प्लांट रहेगा। ये देखिए, ये है हमारी मिट्टी जिसे हम अपने पॉट्स में repotting करने के लिए यूज़ करने वाले हैं। सबसे पहले इसमें हमें कुछ चीज़ें मिक्स करने की ज़रूरत होगी जिससे कि मतलब आपकी soil अच्छी बने और आपके प्लांट्स में ग्रोथ अच्छी देखने को मिले। और ये सब हम आपको इस वीडियो में आगे दिखाएंगे। ये देखिए, सबसे पहले हमें अपनी इस वर्मी कंपोस्ट को इस तरीके से छिड़काव करके पूरी soil में अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये है हमारे पास कुछ ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट के साथ साथ और हमारा फंजीसाइड का मिक्सचर है। इसको भी हमें अपनी soil में पूरी पूरे soil में अच्छे तरीके से छिड़काव कर लेनी है। इस तरीके से देख पा रहे होंगे, जिससे कि आपके soil में आसानी से मिक्स किया जा सके। इसे आप जितनी अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे उतना अच्छा आपका रिजल्ट मिलेगा और उतना अच्छा रहेगा। थोड़ा सा फंगीसाइड मिला दें और अच्छा रहेगा। साथ ही में ये है हमारे कीड़ों की दवा, इसको भी हम उसी तरीके से छिड़काव करके मिक्स कर लेंगे अपनी soil के ऊपर, जिसे हमें repotting के लिए यूज़ करना है। उस soil के ऊपर हमने सभी चीज़ों का छिड़काव कर लिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि ये पूरी तरह से इक्वली मिक्स हो जाए। ये आपकी soil जितनी अच्छी तरीके से बनी रहेगी उतना अच्छा आपके प्लांट्स की ग्रोथ में रिजल्ट्स देगा और प्लांट्स हेल्दी रहेगा। साथ ही उसकी अच्छी सी ग्रोथ होने के साथ साथ उसमें किसी भी तरह का कीड़ा भी नहीं लगेगा। अब देख पा रहे होंगे कि हमारी soil बन के कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी soil को repotting के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने सारी चीज़ें मिक्स कर ली हैं, वर्मी कंपोस्ट और माइक्रो न्यूट्रिएंट के साथ साथ फंगीसाइड और कुछ कीड़ों की दवा भी।
दोस्तों, अब हमें अपने प्लांट्स के repotting के लिए टोटल 11 प्लांट्स repotting करने हैं। हमारे पास टोटल ये 11 प्लांट्स हैं जिन जिन्हें हमें repotting करना है। तो सबसे पहले जो हमने अपना लिया हुआ है वो है हमारा एरिका पाम का प्लांट। इसकी repotting करने के लिए हमें सबसे पहले थोड़े से इस प्लांट्स की मतलब ये जो सूखी हुई पत्तियां हैं इनको रिमूव कर लेना है, क्योंकि ये इनकी जब तक कटिंग नहीं होगी ये प्लांट देखने में अच्छा नहीं लगेगा। और इसको रिमूव कर देंगे तो ये प्लांट आपको देखने में हरा भरा लगेगा और काफ़ी अच्छा है। अब आप देख पा रहे होंगे कि हमारे पास जो इस प्लांट की सूखी हुई पत्तियां थीं उनको हमने रिमूव कर दिया है। अब इस प्लांट में एकदम ग्रीन ग्रीन सा दिख रहा है। अब ये प्लांट repotting के लिए तैयार है। अब इसको हम पॉट्स में लगाएंगे। देखिए इन प्लांट्स की कटिंग हो जाने के बाद कितने ग्रीन ग्रीन दिख रहे हैं और ये देखने में काफ़ी सुंदर भी होते हैं। इन प्लांट्स को आप घर के अंदर या बाहर कहीं भी रख सकते हैं, अपने ऑफिस में भी रख सकते हैं। ये है हमारे ये पॉट्स हैं जिनमें हमें एरिका पाम के प्लांट्स को लगाना है। ये देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं। ये आप देख पा रहे होंगे कि इनमें से हमने सबसे पहले होल्स बना रखे हैं पहले ही, और अब इन इनके होल्स में छोटे-छोटे से पत्थर रख देने हैं जिससे कि इस होल्स ये मिट्टी से बंद ना हो और इसमें एक्स्ट्रा वाटरिंग रिमूव हो जाए। और साथ में पॉट्स में तेज़ धूप की वजह से इसमें किसी तरह की उमस ना बने या गर्मी ना बने, जिससे आपके प्लांट्स की रूट्स को सड़ाने लग जाए। तो अब हमने इन पॉट्स में अपने छोटे-छोटे पत्थर रख दिए हैं। अब इसके नीचे थोड़ी सी soil को डालेंगे जिससे प्लांट की हाइट के हिसाब से पॉट्स में उस प्लांट्स को रखा जा सके और जो उसके हिसाब से फिट भी बैठे। अब इस पॉट्स अब इस प्लांट्स के लगी हुई ये काली वाली पॉली बैग को इस तरीके से आराम से रिमूव कर लेना है। ये पॉली बैग को निकालते टाइम ध्यान रखना है कि ये जो प्लांट में soil का बंच बना हुआ है ये टूटने या फूटने ना पाए, एज it जैसा है वैसे ही निकालें और वैसे के वैसे ही उसे अपने इस पॉट्स में उसकी हाइट के हिसाब से फिट करके रख दें। उसके बाद साइड से ये थोड़ी थोड़ी सी soil को फिल कर लेंगे जिससे कि उसके ऊपर तक जो soil भरने के बाद उसे आपको पॉट्स को ना हाथ से दबाना है और ना ही उसे पटकना है गमले को। ये पॉट्स में soil को भरी हुई है साइड बाय साइड, इसको आप अब धीरे धीरे से ये वाटरिंग के थ्रू सेट हो जाएगी आपकी इस मिट्टी। और इस प्लांट को आप अपने पॉट्स को उठा के कहीं भी घर के किसी भी कोने, घर या ऑफिस में रख सकते हैं। और की care के लिए रही बात मिनरल और न्यूट्रिएंट की, तो वह हमने पहले ही soil में मिक्स कर लिया था। और इस प्लांट को घर के घर में इंडोर या आउटडोर कहीं भी रख सकते हैं, बट इसके लिए सबसे बेटर ये होता है कि इसे आप सेमी साइड में रखें, घर या ऑफिस में उस साइड में रखें जहाँ पर रोशनी ज़्यादा आती हो, मतलब सूरज की रोशनी सनलाइट ज़्यादा आती हो, उस साइड में रखें तो प्लांट की जो कलर है वो कभी जाएगा नहीं और जिसमें जो फूड्स की या फोटोसिंथेसिस करना होता है वो भी उसके थ्रू हो जाता है।
और इस प्लांट में वाटरिंग की बहुत कम रिक्वायरमेंट होती है। अगर आप इसे इंडोर रख रहे हैं, अगर आउटडोर रख रहे हैं तो इसकी ज़रूरत के हिसाब से इसमें वाटरिंग करें, कोई दिक्कत नहीं आती। और आप अगर इंडोर के रखे हुए पौधे में अगर ज़्यादा वाटरिंग कर रहे हैं तो आपको तुरंत फंगस पकड़ लेगा, जिससे आपके नीचे से वो प्लांट एरिका पाम ख़राब हो जाएगा और एक एक करके आप उसकी पत्तियाँ उखड़ती चली जाती हैं। ऐसे ही आपको टोटल हम 11 प्लांट्स के बारे में बताने वाले हैं और उनकी repotting कैसे करेंगे पूरी जानकारी देंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video.